हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और हाँ, जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि video को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, हर बार की भांति इस बार भी हम आए हुए हैं अपने चैनल पर एक नई कहानी के साथ में। तो चलिए हम सुनाते हैं आप लोगों को कहानी। एक बार की बात है, दो छोटे बच्चे, दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। वह दोनों एक बार जंगल के रास्ते से कहीं घूमने जा रहे थे। वह अभी जंगल में बहुत आगे पहुंच चुके थे। जैसे ही वह घने जंगलों के बीच से गुजर रहे थे, तभी अचानक से उनके रास्ते पर एक भालू आ गया। भालू को देख करके दोनों बच्चे डर गए। एक बच्चे को पेड़ पर चढ़ना आता था, जिसके कारण वह दौड़ करके पेड़ पर चढ़ गया, पर दूसरे बच्चे को दौड़ना ही, पेड़ पर चढ़ना ही नहीं आता था, जिसके कारण दूसरे ने भालू को देखते ही जमीन में लेट गया और लेट करके अपनी सांस रोक ली। भालू उस बच्चे के पास आता और उसके चारों तरफ घूम घूम कर उसको सूंघता। जब भालू को उस बच्चे की, बच्चे में सांस चलती हुई नहीं दिखाई दी, तब वह भालू वहां से चला गया। भालू के जाने के बाद पेड़ पर चढ़ा हुआ दोस्त भी नीचे उतर आता है और वह जब नीचे उतर करके आता है तब अपने दोस्त से पूछता है कि यह बताओ, जब तुम लेटे थे तो भालू तुम्हारे कान में क्या कह रहा था? यह सुन करके वह लड़का बोलता है कि भालू हमारे कान में क्या कह रहा था कि इस तरह से दोस्ती का क्या मतलब है जो कि बुरे वक्त में दोस्त आपका साथ छोड़ दे, वह दोस्त किस काम का है जो जब जान पे जान पे खतरा बना है तो तुम्हें छोड़ करके पेड़ पर चढ़ जाए। ऐसी दोस्ती दोस्ती नहीं होती है। इससे तो भले जो दोस्त नहीं होते कि कम से कम बुरे वक्त में खड़े तो हो जाते हैं, पर यह किस प्रकार का दोस्त जो कि डर के मारे तुम्हारा साथ छोड़ देता है। यह सुन करके उस लड़के की समझ में आ गया कि यह तो मुझे ही कह रहा है। इतना सुनते ही वह लड़का बोला कि दोस्त सॉरी, मुझको माफ़ कर दो और मैं डर के कारण पेड़ पर चढ़ गया। तब वह लड़का कहने लगा, ठीक है, तुम डर के कारण पेड़ पर चढ़ गए, पर मुझको तो चढ़ना ही नहीं आता था। अगर भालू मुझको अपना आहार बना लेता तब क्या करते, क्योंकि यह तो कोई दोस्ती नहीं होती है। दोस्ती वह होती, अगर मुझको चढ़ना भी नहीं आता था पेड़ पर तो कम से कम थोड़ी मेरी मदद करके मुझे भी अपने साथ उस पेड़ पर चढ़ा लेते। यह सुन करके वह दोस्त बहुत दुखी हुआ और उसके बाद उसने यह निश्चय किया कि आगे से वह कभी भी अपने किसी दोस्त के साथ में इस तरह की गलती नहीं करेगा, क्योंकि दोस्ती तो दिल से होती है और सच्चा दोस्त वही होता है जो हमेशा अच्छे और बुरे दोनों समय में काम आ सके। दोस्तों, यह रही एक छोटी सी कहानी। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि दोस्ती करो जान के और पानी पियो छान के। व्यक्ति से तभी दोस्ती करना चाहिए जब वह आप पर विश्वास करने लगे और आपका बुरे वक्त में साथ दे। ऐसा ना हो कि बुरा वक्त आने पर वह पीठ घुमा के खड़ा हो जाए। दोस्तों, यह रही कहानी। हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी दूसरी video में। तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।